यह दुनिया अद्बुत रहसें से भरी पड़ी है कुछ रहसे तो ऐसे हैं जिन पर यकीन करना बेहद ही मुश्किल है ऐसे रहसे जिने अब तक कोई भी सुलजा नहीं पाया है वैज्ञानिक भी इन रहसें के आगे हैरान है तो चलिए आज हम आपको दुनिया के सबसे बड़े अंसुलजेर एसे के बारे में बताएंगे जिनके बारे में जानकर आपो भी यकीन नहीं होगा आपने प्लेन हाईजैक की कई घटनाओं के बारे में सुना होगा लेकिन ऐसी ही एक असल कहानी अमेरिका के इतिहास में भी दर्ज है ये घटना 24 नौंबर सन 1971 की है जब एक डीबी कूपर नाम के आदमी ने अमेरिकी जाहिज वाइंग 727 को बिना किसी हत्यार के ही हाईजैक कर लिया था और वो विमान में रखे 20 डॉलर के 10,000 नोटों के साथ एक पैराशूट की मदद से जहाद से कूद गया था लेकिन उसके बाद उसके साथ क्या हुआ वह कहा गिया इसके बारे में कोई सूचना नहीं मिल पाई है इस रहस्मे शहर के बारे में कहते हैं यह शहर एशिया महादवीब से भी बड़ा था लेकिन एक दिन अचानक से यह समुद्र में समा गया जिसे इतिहासकार आज भी खूजने में लगे हुए है ऐसा माना जाता है कि क्रीक सभ्यता का यह शहर अटलांटिक महासागर के एक टापू पर इस्तित था इस सहर को पूरे यूरोप का केंदर भी कहा जाता है इस सहर के समय समय पर महासागर में दफन होने के सबूत भी मिलते रहे हैं लेकिन इतना बड़ा शहर समुद्र में अचाना कैसे गायब हो गया आज तक वेग्यानिकों के लिए भी अंसुल जी पहली बनी हुई है जिसके बारे में आज तक पूरी तरह से पतानी चल पाया है कैलिफोर्निया की डेथ वेली में यह जगह बहत रहसमाई मानी जाती है क्योंकि यहां पड़े हुए पत्थर अपने आप चलने लगते हैं और अपने पीछे निशान छोड़ देते हैं जिनने देखकर हर कोई हैरान और भोचका रह जाता है यह भारी भरकम पत्थर रहसमाई तरीके से इस घाटे की सतय पर चलते हैं इतना वजन होने के पावजूद भी यह पत्थर खिसक जाते हैं और अपने पीछे निशान छोड़ देते हैं लोगों का मानना है कि यह पत्थर हवा की वज़े से खिसकते है लेकिन इतने बड़े पत्थर सिर अपने पीछे निशान छोड़ते हैं वह कई सौ सालों ऐसे ही बने रहते हैं इस जगे का रहस से आज तक कोई भी नहीं सुलजा पाया है स्कॉटलेंड देश के मिल्टन गाओं के पास एक बहित ही रहस में ब्रिज मौजूद है जिसके बारे में कहा जाता है यह ब्रिज वहां से गुजरने वाले कुटों को आत्म हत्या करने के लिए अपनी और आकरशित करता है इस ब्रिज से कूट कर अब तक लगबग 600 कुटे आत्म हत्या कर चुके हैं चौकानी वाली बात तो यह है कि सभी कुटों ने आत्म हत्या करने के लिए एक खास जगे को ही चुना था कुछ लोगों का मानना है कि यह ब्रिज एक ऐसी रहस में जगह है जहां पर जिन्दा और मिर्ट लोगों की दुनिया मिलती है ऐसा माना जाता है कुटा इन अद्रिश्य शक्तियों को देख सकते हैं इन सब घटनाओं को देखते हुए वहाँ की सरकार ने इस ब्रिज पर बोर्ड लगा कर अपने कुटों को इस ब्रिज पर साफधानी से रखने का आदेश भी दिया है चीली देश में इस्टर आइलेंड नामक एक बहतर हैस में द्वीप मौजूद है इसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि यहां लगबग 600 हैस में मूर्तिया मौजूद हैं जो आकार में 100 टन वजन और 34 से 40 ट्रीट लबी है इनकी सबसे खास बात तो यह है कि यह सभी मूर्तियां देखने में लगबग समान लगती हैं ऐसा कहा जाता है कि इन मूर्तियों पर प्रहार करने पर छोटी मोटी खरोच के अलावा कुछ नुकसान नहीं पहुंसता इस आईलेंड पर जब किसी के रहने के सबूत आज तक नहीं मिले तो यह मूर्तियां रहसमाई तरीकों से यहां कैसे आ गई यह आज तक एक रहस से बना हुआ है दोस्तों इस वीडियो में हमने सबसे बड़े और अनसुलजे रहसों के बारे में बात की अगर यह वीडियो आपको जरा सा भी अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हो तो कर लें ताकि ऐसे ही मज़ेदार और रोचक चीज़ों के बारे में जान सके